Sanjay Rana हमारे साथ बने हुए हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं और BJP समर्थक रहते हैं हमेशा अपने विचारों में। संजय जी, आपकी तरफ मैं रुख कर रहा हूं। कल जो बैठक हुई है उसमें जो तीन अहम पॉइंट हमने बताए थे, हमने यादव और जाट वोट को साधने की कोशिश जो BJP करेगी, उसके अलावा जो एक अहम पॉइंट और था वो था कि 2024 लोकसभा चुनाव में हमें 50% वोट शेयर हासिल करना है। पहला, क्या BJP इसे करने में संभव हो पाएगी? और दूसरा ये कि वोट शेयर पे इसलिए सोचने पे मजबूर कर दिया है क्योंकि अभी जो पांच राज्यों में विधानसभा चुनाव हुए हैं उसमें 10 लाख वोट Congress को ज्यादा पड़े हैं। और हम बात करें 2019 के लोकसभा चुनाव की तो वहां पर BJP को केवल 38% वोट मिले थे, एनडीए को 45%, और ये 55% वोट जो एंटी BJP है ये कहीं एकजुट ना हो जाए INDIA Alliance की वजह से, इसलिए BJP को ये वोट शेयर की रणनीति पे सोचने के लिए मजबूर होना पड़ा।
Ravi ji, good morning, good morning to fellow panelist. देखिए, ऐसा है कि आपने बोला कि मैं भारतीय जनता पार्टी का राजनीतिक विशेषज्ञ हूँ, समर्थित राजनीतिक विशेषज्ञ हूँ। देखिए, देश को सत्यता बताना और आप ऐसे एक पार्टी के समर्थित पत्रकार को आईना दिखाना, अगर भारतीय जनता पार्टी के समर्थित राजनीतिक विशेषज्ञ बोला जाता है तो मुझे कोई कुरेज नहीं है, क्योंकि तकरीबन 45% देश की जनता जो है वो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी के समर्थन में है, तो फिर उसमें मुझे आने में कोई कुरेज नहीं है। आपने बड़ा अच्छा प्रश्न पूछा है कि जो कल मीटिंग हुई और जो एजेंडा दिया गया है इक्यावन पचपन प्रतिशत का, वो क्या है। देखिए, ऐसा है कि भारतीय जनता पार्टी को 37.76% वोट मिले थे 2019 के चुनाव में, और एनडीए की चर्चा की जाए तो तकरीबन 45% मिले थे। अगर आप विधानसभा से तुलना करेंगे 18 की और 19 की लोकसभा में, तो जहां पे उनको 42% थे और बढ़ करके 50% हो गए थे। तो आपको याद होगा 2019 के बाद से तकरीबन 1,25,000 बूथ को आइडेंटिफाई किया गया है जहां पे भारतीय जनता पार्टी वीक थी और उस पर काम चल रहा है। और कोई भी पार्टी, देखिए, ऐसा है कि अपने वोट परसेंटेज को बढ़ाने की कोशिश करती है और जहां पे भी वीक होती है उसको अपने आग, अपने पक्ष में करने की कोशिश करती है, जो भारतीय जनता पार्टी कर रही है। जहां तक हम बात कर रहे थे और देख रहे थे समाजवादी पार्टी का, देखिए समाजवादी पार्टी पिछले छह महीने से पीडीए की चर्चा कर रही है, तो क्या पीडीए बी होगा, पीएडीए पी होगा, पीएडीपी जे होगा, जे मतलब जाट की बात कर रहा हूं, आर मतलब राजपूत की बात। जिस पार्टी को यही कंफ्यूजन है कि किस किस वर्ग को लेके चलें, किस वर्ग को लेके ना चले, उसकी स्ट्रेटेजी को आप समझ सकते हैं, नंबर वन। नंबर टू, अगर आप बात करते हैं तो अगर आप 2019 का आंकड़ा देखेंगे, यादव तकरीबन 9% है उत्तर प्रदेश में, जो तीन साढ़े तीन चार प्रतिशत कहीं ना कहीं BJP को वोट दिया था। तो समाजवादी पार्टी को इस समय ही सोचना चाहिए कि वो जो 4% खसका था वो कहीं 6% ना हो जाए, नंबर वन। नंबर टू, जब हम बात करते हैं मुस्लिम वोट, जो एक जो बहुत बड़ा वोट बैंक रहा है समाजवादी पार्टी का, कहीं ना कहीं इस बार समाजवादी से छिटकता नजर आ रहा है, उसका इंक्लाइन टुवर्ड्स Congress पार्टी हो रहा है। तो कहीं ना कहीं गणित को देखना पड़ेगा, जो अपने पास उसको तो रखिए, जो नहीं है उसको एकत्रित करने की कोशिश करना चाहिए, उसको स्ट्रेटजी कहते हैं, उसको प्लानिंग कहते हैं। लेकिन अपना खो चुके हैं जो आपके पास था और दूसरों का दूसरों का हक लेने के या दूसरों का हिस्सा लेने के लिए जा रहे हैं, अपना तो गंवा दिए, दूसरों में से भी कुछ नहीं आया, तो इसको करते हैं मूर्खतापूर्ण स्ट्रेटेजी।
लेकिन लेकिन संजय जी, क्या क्या संजय जी, क्या इसको भी स्ट्रेटेजी कहते हैं?
तो स्ट्रेटेजी जब बनती है तो हर तरह से गणित बनानी चाहिए, किसी वर्ग को नहीं बनाना चाहिए।
क्या इसको भी स्ट्रेटेजी कहते हैं कि मंच पर मंच पर संजय जी, क्या संजय जी,
नंबर फोर, एक बहुत महत्वपूर्ण आपको बात बताना चाहता हूं, ये चुनाव मुद्दों का चुनाव होने वाला है, ये जातिपात से हट चुका। अगर जातिवाद से हो रहा होता तो 2014 के पहले के चुनाव या 90 के चुनाव या 2000 सन के चुनाव में आप देखा होगा कि एक तरफा वोट पैटर्न कैसा होता था, मुसलमान यादव या कोई और जातिगत समीकरण अलग होते थे।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक अगर मेरी आवाज पहुंच रही है, ठीक है संजय जी, हो गया आपका पॉइंट,
अगर ये समीकरण हो रहा था 2019 का चुनाव टोटल BJP हार चुकी उत्तर प्रदेश में, लेकिन नहीं हारी। जहां तक जो बीएसपी का वोट परसेंट रहा तकरीबन 21 से 22 प्रतिशत हमेशा रहा है, वो घट करके 12 प्रतिशत हो गया। क्यों हो गया?
ठीक है
तो कहीं ना कहीं उस वोट बैंक में भारतीय जनता पार्टी ने सेंध लगाई है और सेंध को बचाने के लिए सारे विपक्षियों को काम करना चाहिए, ना कि भारतीय जनता पार्टी के वोट बैंक को वापस लाने के लिए।
ठीक है संजय जी, हो गया आपका पॉइंट, हो गया, हो गया, मुझे Congress की तरफ रुख करना पड़ेगा।
आखिरी में आप जो बहुत